BCCI ने आने वाले कुछ टूर्नामेंट के लिए, जो कि डोमेस्टिक टूर्नामेंट खेले जाएंगे, उसके लिए एक रिपोर्ट्स के मुताबिक सभी सीनियर प्लेयर्स से गुहार लगाई है कि वो अब जो डोमेस्टिक टूर्नामेंट है उस पर भी खेलें, उस पर भी ध्यान दें। और एक रिपोर्ट्स ये भी है कि Virat Kohli, Rohit Sharma शायद इस को एग्जेम्पशन है उस सीरीज़ में। तो ऐसे में अगर देखा जाए तो जो डोमेस्टिक सीरीज़ें होती हैं, जो इंडिया में डोमेस्टिक कैलेंडर होता है, उसमें कई खिलाड़ी जो हैं अच्छा प्रदर्शन करके आईपीएल में खेलते हैं और उसके बाद फिर Team India की मुख्य टीम में उन्हें जगह मिलती है। और जिस बेसिस पर ये एक साइकिल बनी हुई है जो कि इंडियन क्रिकेट में एक नए नए खिलाड़ियों को, नए नए सितारों को जगह देती है। अब ऐसे में नए खिलाड़ियों को ही नहीं बल्कि पुराने जो स्पेशल और जो यंग और एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी हैं उन सभी को यहाँ पर खेलने के लिए BCCI ने कहा है। और ये एक तरीके से आदेश दिया गया है BCCI के द्वारा कि यंग खिलाड़ियों के साथ साथ एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी और जो खिलाड़ी Indian Team का हिस्सा हैं वो खिलाड़ी भी इन सीरीज़ों में खेलते हुए दिखें। इन डोमेस्टिक जो ट्रॉफीज़ होती हैं, जो डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स होते हैं, उस पर भी वो ध्यान दें। और जैसे Duleep Trophy आ रही है, इसके बाद रणजी होता है और जिस बेसिस पर Team India का सिलेक्शन भी होता है, तो इन सभी में खेलते हुए दिखाई दें। और हो सकता है कि आने वाले टाइम में हम इन सभी खिलाड़ियों को खेलते हुए देखें। और जिसमें एक रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी है कि Rohit Sharma और Virat Kohli को एग्जेम्प्ट किया जा सकता है, क्योंकि उन दोनों ही खिलाड़ियों के पास काफ़ी ज़्यादा अनुभव है और प्लस काफ़ी ज़्यादा बिजी रहते हैं, काफ़ी टाइट और पैक्ड कैलेंडर रहता है इंटरनेशनल का, और वो सभी फॉर्मेट में खेलने वाले खिलाड़ी हैं, तो इस वजह से उनको शायद यहाँ से एग्जेम्प्ट किया जा सकता है। हालांकि टी ट्वेंटी से विराट और रोहित रिटायर हो चुके हैं, लेकिन फिर भी देखना होगा किस तरीके से यहाँ पर खेलते हैं विराट और रोहित। और दूसरी चीज़ ये भी है कि अब आने वाले टाइम में कुछ सीरीज़ें हैं, जैसे श्रीलंका की सीरीज़ है, इसके बाद बांग्लादेश से टेस्ट सीरीज़ है, न्यूजीलैंड से सीरीज़ है, तो इन सीरीज़ों से पहले जितने भी डोमेस्टिक टूर्नामेंट होंगे वहाँ पर Team India के जो यंगस्टर्स हैं उसके साथ एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी खेलते हुए नजर आएंगे। स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम खबरों के लिए वनइंडिया हिंदी के साथ बने रहें।